अब बात आ गई है AIDS की। AIDS मतलब एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। अब ये एक तरह का सिंड्रोम है। सिंड्रोम मतलब क्या है कि किसी माइक्रोब या फॉरेन पार्टिकल के कारण ऐसी कंडीशन आ रही है, है ना। वैसे 1938 में सबसे पहले ये डिसीज जो है ये आइडेंटिफाई हुई, जो कि यूके में हुई, भारत में नहीं मिला, है ना। भारत में भी फिर उसी समय के आसपास हम, हमको इसका पेशेंट जो है मिलना शुरू हुआ है। तो ये बीमारी शुरुआत कहाँ से हुई है? ये विदेश मतलब यूके, यूएस से ये, ये डिसीज जो है वो चल के आई। अब आई तो किसके कारण? ये एक वायरस के कारण आई जिसका नाम है ह्यूमन इम्यूनोडेफिशिएंसी वायरस, HIV इसका नाम है। तो एक्वायर्ड इम्यूनोडेफिशिएंसी सिंड्रोम इस डिसीज के बारे में, इसके बाद में बहुत सारी आ, हम लोग इसके बारे में और डिटेल बात करने वाले हैं। तो ये देखिए, ये यहाँ पे वायरस है जिसको हम लोग एच I V one वायरॉन के नाम से जानते हैं। आपको ये यहाँ पे इसका कैप्सिड आपको दिखाई दे रहा है। इस कैप्सिड के अंदर आपको यहाँ पे इसका जेनेटिक मटेरियल भी दिखाई देगा और यही genetic material what they want to do, they want to insert this genetic material. क्या कर देना चाहते हैं ये, और ये करते हैं क्या है सारे वायरस, अपना जेनेटिक मटेरियल जो है ये क्या करते हैं, इंसर्ट करते हैं। किसके अंदर करते हैं, किसी होस्ट के अंदर कर देते हैं। तो आप इनके लिए होस्ट हैं और ये वायरस अपना सारा डीएनए जो है वो इस होस्ट के अंदर पहुंचा देता है। और जब होस्ट के अंदर पहुंचता है तो इनके डीएनए को, डीएनए की कॉपी जो इनकी जो हो रही है, इनकी जो कॉपिंग की जो प्रोसेस चल रही है, उसको वो क्या बोल देता है कि इसको तो करो स्टॉप, और स्टॉप करने के बाद में हमारा करो शुरू। तो यहाँ पर इनका जेनेटिक मटेरियल जो है वो रेप्लिकेशन शुरू हो जाता है और आपका आपका जो भी यहाँ पे रेप्लिकेशन हो रहा था वो यहाँ पे अब रुक गया है, वो यहाँ पे आगे नहीं होता है। तो ये सारे वायरस की आदतें होती है, सारे वायरस के कैरेक्टर है कि क्या करेंगे वो अपना जेनेटिक मटेरियल वहाँ पे डाल के उस आपके रेप्लिकेशन सिस्टम को वो हाईजैक वहाँ पे कर लेंगे, अपनी बॉडी के पार्ट्स वहाँ पे कराएं बनाएंगे, अपने, अपने डीएनए को वहाँ पे कॉपी करके मल्टीप्लाई करके डुप्लीकेट करके they are going to replicate, वो अपनी, अपनी पॉपुलेशन वहाँ पे बढ़ाते हैं और आपके, अ, पूरे बॉडी को यहाँ पे हार्म करते हैं। तो AIDS किसके कारण हुआ बच्चों? एचआईवी वायरस के कारण यहाँ पे हुआ। और, अ, ये हुआ है एक और यहाँ पे रेट्रोवायरस, आप इसको बोल सकते हैं कि रेट्रोवायरस is also responsible. ये लेकिन फैला क्यों, ये फैला कैसे? तो ये AIDS जो है वो फैला क्यों है? देखिए ये वायरस जो है ये कैसे ट्रांसफर हो रहा है, ये हो रहा है सेक्सुअली ट्रांसफर हो रहा है।
है ना। अब लेकिन ये कुछ लोगों में, बच्चों में भी देखने को मिला, तो ये सेक्सुअली तो ट्रांसफर हुआ। तो देखिए कैसे, मान लीजिए अगर कोई किसी के फादर को ये इस तरह की कोई डिसीज थी और ये डिसीज उसके मदर को ट्रांसफर, अ, हो जाती है, है ना। क्यों ट्रांसफर हुई है? देखिए फादर से मदर में ये ट्रांसफर हुई है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे बॉडी फ्लूइड जो है इनका एक्सचेंज होता रहता है। बॉडी फ्लूइड जो है इनका एक्सचेंज यहाँ पे हुआ है। बॉडी फ्लूइड मतलब यहाँ पे सीमन की बात आ जाती है बच्चों। सीमन बोले तो स्पर्म सेल जो है उनका यहाँ पे, अ, ट्रांसफर जो है वो फ्रा-, फादर से मदर में हुआ है। और जब भी इस तरह के किसी भी फ्लूइड का यहाँ पे एक्सचेंज होगा तो क्या संभावना होती कि कौन सी डिसीज यहाँ पे ट्रांसफर हो जाने वाली है, AIDS यहाँ पे ट्रांसफर हो जाने वाली है। और उसके पीछे कारण क्या है? उसके पीछे कारण है आपके एच आई वी वायरस, है ना। आपका एच आई वी वायरस जो है वही इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। और जब ये मदर को अगर ट्रांसफर हो गई है बच्चों, so it will transfer from mother to the baby also, है ना। मदर से ये बेबी में भी ट्रांसफर हो जाएगा। और ये बेबी में ट्रांसफर हुआ कैसे? क्योंकि बेबी जो था वो तो प्लेसेंटा में था, तो फिर उसके पास में ये वायरस पहुंचा कैसे? तो ये वायरस जो है उसके पास बिल्कुल आसानी से ये प्लेसेंटा लेयर को क्रॉस कर सकता है। इतना समझदार <laughs> वायरस है कि वो यहाँ पे प्लेसेंटा को क्रॉस करके वो बेबी तक पहुंच जाएगा, और जब बेबी का बर्थ होगा तो उसको भी AIDS होगा, है ना। और अगर AIDS है बच्चों तो AIDS का मतलब है कि आपका डेफिशिएंसी सिंड्रोम क्या हुआ है पूरी तरह से, सॉरी, आपका इम्यून सिस्टम क्या हुआ है पूरी तरह से डेफिशिएंट हो गया है, पूरी तरह से सप्रेस हो गया है। It won't be able to fight against any kind of disease. फिर आप बस किसी, आप बस जाइए और किसी ऐसे व्यक्ति से मिलिए जिसको सर्दी है, है ना, जिसको कफ हुआ है, तो आपको भी क्या हो जाएगा, आपको भी वही सारी डिसीज हो जाएगी। आप जिससे मिलेंगे उसको अगर किसी तरह की बीमारी है, डेफिनेटली वो व्यक्ति आपको कुछ दे या नहीं दे, आपको बीमारी ज़रूर दे देगा, क्योंकि आपका इम्यून सिस्टम पूरी तरह से सप्रेस हो गया है। It won't be able to fight against any kind of microbe. वो किसी भी माइक्रोब के खिलाफ कोई एक्शन यहाँ पे नहीं लेगा और ये सारी की सारी डिसीज जो है वो आपको होती चली जाएगी। तो ये क्या क्यों हुआ था बच्चों? ये बॉडी फ्लूइड ट्रांसफ़र हुआ है, सेक्सुअली ये ट्रांसफ़र हो सकता है, ये नीडल से भी ट्रांसफ़र हो सकता है। नीडल से कैसे हो सकता है? जब भी मान लीजिए डॉक्टर ने, कोई पेशेंट गया है डॉक्टर के पास में और उस पेशेंट को डॉक्टर ने लगाई सुई, है ना, तो जब भी ये लगाया है इंजेक्शन और वो निडल का अगर उसने वहां पे इस्तेमाल किया है और वही नीडल जो है वही क्या है, वही आपका निडल अगर उस डॉक्टर ने किसी पेशेंट टू पे इस्तेमाल यहाँ पे कर लिया है तो इस पेशेंट टू को अगर वन को किसी तरह की डिसीज है, एच आई वी वायरस अगर उसकी बॉडी में है, AIDS अगर उसको है, तो वो इस पेशेंट टू को भी हो जाएगा। इसीलिए पहले इस्तेमाल के बाद में उस निडल को तोड़ दिया जाता है और उसको नया ही इस्तेमाल किया हो जा, किया जाता है। वैसे ही मैंने अभी हाल बताया था कि ये प्लेसेंटा को भी क्रॉस कर सकता है, मतलब ये मदर से किसी प्रेग्नेंट लेडी से उसके बेबी में भी इस तरह की डिसीज जो है वो ट्रांसफ़र हो जाएगी। अब देखिए इसको आइडेंटिफाई कैसे करें, तो यहाँ पर एलिसा यहाँ पर टेस्ट होता है जिसकी मदद से you will be able to find out कि हाँ आपको ये डिसीज़ है या नहीं, आपको उसका कंफर्मेशन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। एलिसा का फुल फॉर्म है enzyme linked immunosorbent assay. Enzyme linked immunosorbent assay, ये फुल फॉर्म आपको याद रखना है। कई बार तो फुल फॉर्म ही पूछ लिया जाता है कि AIDS और ऐसे आपका एलिसा जो है इसका फुल फॉर्म क्या है। तो इसका ट्रीटमेंट क्या है, AIDS अगर हुआ भी है तो इसके पीछे ट्रीटमेंट क्या है, तो ट्रीटमेंट के लिए यहाँ पर एंटी रेट्रोवायरल टैबलेट्स का इस्तेमाल तो होता है, मेडिसिन्स का या फिर बोले एंटीबायोटिक का इस्तेमाल तो यहाँ पे होगा, लेकिन वो किसी काम की नहीं है क्योंकि AIDS के लिए अभी तक कोई प्रॉपर मेडिकेशन जो है बच्चों वो अभी तक नहीं मिल पाया है। इसीलिए सबसे खतरनाक अगर कोई बीमारी है तो उसमें एक नाम AIDS का भी आता है। और ये AIDS अगर आपको हुआ है तो मान के चलिए यहाँ पे कोई भी किसी भी तरह की जो दवाइयाँ हैं that will be of no use. आप अगर दवाइयों का लगातार इस्तेमाल कर रहे हैं, आप हाई पावर मेडिसिन ले रहे हैं, तो वो आपके लाइफ स्पैन को बढ़ा तो देंगे लेकिन आपको बचा नहीं सकेंगे, है ना। They can only increase your they can increase your lifespan but they won't be able to help you in that. वो कभी नहीं हो पाएगा कि आप बच गए, आपको बीमारी अब ख़त्म हो चुकी है, ऐसा नहीं होगा। बस आपका लाइफ स्पैन जो है वो थोड़ा ऐसा बढ़ जाएगा। तो देखिए वही बात कि एंटी रेट्रोवायरल ड्रग्स जो है वो यहाँ पे इस्तेमाल हो रही है और इसके कारण आपका लाइफ स्पैन बढ़ जाएगा, लेकिन आप इससे प्रिवेंट नहीं हो सकते हैं। कुछ लोग तो ऐसे हुए कि जिनको ये डिसीज़ पहले हो गई, उन्होंने नेक्स्ट जनरेशन को ये जानबूझ के ट्रांसफ़र की। कई सारे ऐसे इंसिडेंट हम लोगों को न्यूज़पेपर्स में और यहाँ तक कि मैंने भी ये पढ़, ये बात पढ़ी है कि आ, कुछ लोग ये डिसीज़ जो है वो जानबूझ के यहाँ पे ट्रांसफ़र कर देते हैं, है ना। तो ये आपको समझ में आया कि it will be because of the body fluid. अब यहाँ एक और चीज़, ये डिसीज़ किन लोगों को ट्रांसफ़र हो सकती है, हम उसकी बात यहाँ पे कर लेते हैं। देखिए सबसे पहला कारण क्या हो सकता है, सबसे पहले कौन, जिनका इम्यून सिस्टम जो है वो काफ़ी ज़्यादा वीक है, है ना। तो ये तो हो गई, इम्यून सिस्टम पहले से बहुत ज़्यादा वीक है। तो ये वीक क्यों हुआ, इम्यून सिस्टम वीक क्यों हुआ? अगर आप स्मोकिंग करते हैं, है ना। तो यहाँ पे संभावना है कि ये डिसीज जो है वो ट्रांसफ़र हो जाए। कैसे ट्रांसफ़र हो जाए? एक्सचेंज ऑफ सिगरेट, है ना, यहाँ से फ्लूइड जो है वो बॉडी फ्लूइड यहाँ पे ट्रांसफ़र हो सकता है। और इनको, इनका इम्यून सिस्टम ऐसे ही काफ़ी ज़्यादा वीक हो जाता है, तो इनको ये डिसीज़ यहाँ पे हो सकती है। दूसरा जो कारण है, दूसरा कारण क्या हो सकता है, जो लगातार ब्लड ट्रांसफ्यूज़ कर रहे हैं, जिनको ब्लड ट्रांसफ्यूज़ कराने की ज़रूरत पड़ रही है, जिनको बार-बार नया ब्लड लेने की ज़रूरत पड़ रही है, किसी तरह का और कोई उनको, आ, इशू है उनके ब्लड रिलेटेड, या फिर वो किसी को डोनेट करते हैं या किसी से रिसीव करते हैं, तो उन लोगों को भी यहाँ पर इस तरह की डिसीज़ होने की संभावना रहती है, है ना। मल्टीपल सेक्स पार्टनर्स हैं, मल्टीपल सेक्स पार्टनर्स हैं, तो मल्टीपल सेक्स पार्टनर्स होने से तो ये संभावना तो और ज़्यादा बढ़ जाती, क्योंकि यहाँ पर एक्सचेंज ऑफ बॉडी फ्लूइड होगा, और अगर ये प्रोटेक्टेड नहीं है, अगर ये प्रोटेक्टेड नहीं है, किसी तरह का कॉन्ट्र, अ, कॉन्ट्रासेप्शन जो है वहाँ पे इस्तेमाल नहीं हुआ है, definitely this kind of disease will transfer. Unsafe, uh, direct contact जो है that is also reason behind this, वो भी यहाँ पे का, अ, एक कारण जो है वो बन सकता है, unsafe direct contact that will be responsible for this, है ना। तो ये भी यहाँ पे एक कारण हो सकता है। ये बेबी को मदर से भी ट्रांसफर हो सकता है, मदर टू बेबी। तो ऐसे मैंने तो केवल आपको पांच यहाँ पे कारण बताए, इसके अलावा बहुत सारे कारण हो सकते हैं ये डिसीज किसी नए व्यक्ति को पहुंचने के लिए, है ना। तो उसी के बारे में भी और आगे बात कर लेते हैं। तो वही बात अब आगे कर लेते हैं कि हम लोगों ने देखा कि किन लोगों को ये डिसीज़ जो है वो बड़े आसानी से यहाँ पे ट्रांसफ़र हो सकती है। अ, इसके ट्रीटमेंट की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे कोई भी क्योर नहीं है AIDS के लिए, but you can only, uh, use some kind of prevention, है ना। आप बस प्रिवेंशन यहाँ पे कर सकते हैं। It totally on your, uh, you can say the partner which you have, है ना, आपके पार्टनर पे डिपेंड करता है। अगर आप मान लीजिए आप शादीशुदा हैं और आपके पार्टनर जो है वो यहाँ पर इन्फेक्टेड हैं, तो वो डेफिनेटली आपको ट्रांसफ़र यहाँ पे हो सकता है। अब उसके बाद में प्रिवेंशन एंड कंट्रोल मेथड। अब जब प्रिवेंशन एंड कंट्रोल मेथड की बात यहाँ पे आई है तो मुझे एक और चीज़ यहाँ पे ये बात या-, याद आया है, नेको के बारे में हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं। नेशनल AIDS कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन, क्या नाम है इसका? नेशनल AIDS control organisation. अब ये ऑर्गेनाइजेशन कब बनी? ये बनी 1991 में। क्यों बनी? ये डिसीज इस समय पे आग लगा चुकी थी, सब तरफ ये डिसीज जो है वो बड़ी तेजी से फैलने लगी थी, क्योंकि लोगों को अवेयरनेस थी नहीं। यहाँ पे अवेयरनेस नाम की तो किसी तरह की कोई चीज़ थी ही नहीं, है ना। कोई अवेयरनेस नहीं है कि ये डिसीज ट्रांसफ़र हो कैसे रही है। अब डिसीज के बारे में सभी लोगों को जानना ज़रूरी था, तो नेको ने एक यूनिट यहाँ पे बनाई है कि कंट्रोल करना चाहते हैं इस तरह की डिसीज को स्प्रेड होने से। तो उन्होंने इसके साथ में बहुत सारे दूसरे एनजीओ भी आए। उन सारे लोगों ने, उन सारे एनजीओ ने क्या किया, इन्होंने अवेयरनेस प्रोग्राम चलाए। उन्होंने क्या किया, अवेयरनेस प्रोग्राम चलाए और इस अवेयरनेस प्रोग्राम की मदद से उन्होंने अपने भारत में सारे लोगों को यहाँ पे समझाने की कोशिश करी कि ये AIDS या फिर एचआईवी वायरस जो है, how this will transfer from one person to another. और जब ये डिसीज़ के बारे में जब लोगों को समझ आने लगी, तब ये डिसीज़ का स्प्रेड जो था वो यहाँ पे कम होने लगा। वो स्प्रेड, वो स्प्रेड जो है वो धीरे होने लगा। होता तो फिर भी है, because of you can say कि अगर लोग अवेयर ही नहीं होंगे कि निडल यहाँ पे नहीं होना चाहिए, आपका रेजर यहाँ पे नया होना चाहिए, बॉडी फ्लूइड जब भी ट्रांसफ्यूज़ करा रहे हैं आप, ब्लड को किसी को डोनेट कर रहे हो या फिर किसी से ब्लड ले रहे हो, तो ऐसी कंडीशन में you will have to take care. आपको उस समय बहुत ज़्यादा सेंसिटिव या फिर दिमाग के साथ में इस्तेमाल करना है। तो देखिए, एनजीओ की बात यहाँ पे कर रहा हूँ, तो यहाँ पे ये सब सब काम करने के पीछे हाथ किसका है? W H O, World Health Organization जो है वो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। उसका काम पूरी दुनिया की देखरेख करना है। वो आपको एस्टिमेट बता भी देता है। जैसे कि आपने कोविड नाइन्टीन में, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक में आपने सुना होगा कि डब्ल्यू एच ओ ने ऐसा बोला है कि भारत में इतने प्रतिशत या फिर इतने क्षेत्रों को प्रभावित कर सकता है। So the same thing is here also कि ये डब्ल्यू एच ओ ने ये जिम्मा उठाया कि नेको की मदद करके we will be able to control this spread of disease from one person और one infected person to the uninfected person. क्योंकि देखिए अब यहाँ पे आपका इम्यून सिस्टम भले कितना ही स्ट्रांग हो, है ना, भले आपका इम्यून सिस्टम जो है वो स्ट्रांग है, वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है, लेकिन कंडीशन क्या है कि आपकी बॉडी में अगर वो फ्लूइड के साथ में अगर वो वायरस पहुंच जाता है, कौन सा वायरस? एच I V virus. और जब वो एच I V virus आपकी बॉडी में पहुंच जाएगा तो डेफिनेटली वो आपके पूरे इम्यून सिस्टम को सप्रेस कर देगा। और आपका इम्यून सिस्टम अगर सप्रेस हुआ तो बच्चों आप, आप समझ सकते हैं कि क्या प्रॉब्लम यहाँ पे हो सकती है, अब आपको पता लगा होगा। हम बात कर रहे हैं यहाँ पे prevention and the control method की। तो उससे लेकिन यहाँ पे नेको आपको समझ में आ गया क्या था, नेशनल AIDS कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन। कब इसकी स्थापना हुई थी, कब इसको स्टैब्लिश किया गया था, इन द ईयर 1991, है ना। इसके बारे में भी बात हो गई। क्या उसने क्या किया, लोगों को अवेयर किया, लोगों को समझाया, उसने गांव-गांव में जाकर लोगों को समझाया। बहुत सारे जो हम कह सकते हैं कि जो कॉन्ट्रासेप्टिव जो है वो उन्होंने लोगों को फ्री में डिस्ट्रीब्यूट किए ताकि लोगों को समझ में आए। जो प्रोस्टिट्यूशन में पूरी तरह से इन्वॉल्व जो लोग थे उनको इन्होंने समझाया। और अब यहाँ पे प्रिवेंट इसको करे कैसे, तो इन्होंने लोगों को जब ये समझाया कि जब भी बॉडी फ्लूइड जो है वो ट्रांसफ्यूज़ होता है, आप किसी को खून दे रहे हैं, आप बहुत अच्छे थॉट्स के साथ में आप किसी को ब्लड डोनेट कर रहे हैं, लेकिन ब्लड डोनेट करने से पहले भैया you need to check, you need to confirm that you are not suffering from this H I V virus, है ना, आप उससे पीड़ित नहीं हैं, तभी आप ब्लड जो है आप उसको डोनेट करें। अगर आपने ब्लड डोनेट कर दिया और आपके अंदर ये वायरस निकला तो ये समस्या आपके साथ में हो सकती है। तो कैसे बचें, आप समय समय पे इसका चेकअप कराएं, प्रॉपर टाइम इंटरवल पे आप इसका चेकअप कराएं, क्योंकि आपको नहीं पता होता है कि आपको कब डिसीज कौन सी आपकी बॉडी में इंटर कर जाती है, ये आपको समझ नहीं आता है। तो आप समय समय पे क्या करें, आप इसका चेकअप कराते रहें तो आपको ये चीज़ें समझ आने लगेगी, आपको चीज़ें याद रखेगी, रहना शुरू हो जाएगी। आप जब भी शेविंग करा रहे हैं तो आप रेज़र वहाँ पे चेंज करवाइए। आप जब भी डॉक्टर के पास जा रहे हैं, डॉक्टर ने आपको कोई इंजेक्शन वहाँ पे प्रिस्क्राइब किया है तो उस वो निडल जो है वो पूरी तरह से सेफ होना चाहिए, वो यूज्ड नहीं होना चाहिए, भले ही वो आपसे ही पहले के क्यों ना इस्तेमाल आपके ऊपर हुई हो। आप जब भी सेक्स में इन्वॉल्व हो रहे हैं so that should be fully protected, है ना। मल्टीपल सेक्स पार्टनर्स यहाँ पे नहीं हो, होना चाहिए, आ, वो यहाँ पे अवॉइड करें। अगर ऐसी कंडीशन है so you should go for the contraceptive, जो कि मेल फीमेल कॉन्डोम्स के बारे में हम लोग आ, बात आ, अभी आगे और करने वाले हैं। तो यहाँ पे चेकअप की बात मैंने आपको समझा दी कि समय समय पे आप इसको चेकअप कराते रहें तो आप ऐसी प्रॉब्लम से बचेंगे। एच I V replication कैसे कैसे डिवाइड कर रहा है, रेप्लिकेट मतलब कैसे वो अपनी बॉडी, आपकी बॉडी में रहकर अपनी बॉडी को यहाँ पर डिवाइड कर रहा है। उसके पास में जो जेनेटिक मटेरियल है वो आरएनए है, है ना। अब डीएनए की बात यहाँ पे कर लेते हैं कि मैक्रोफेजेस में it forms the DNA by the reverse transcription और फिर उसको होस्ट जीनोम में मल्टीपल कॉपीज वो वहाँ पे बनाता है, है ना। मतलब वही चीज़ है कि अपना जेनेटिक मटेरियल वहाँ पे पहुँचा के उनके इम्यून उनके रेप्लिकेशन सिस्टम को पूरी तरह से स्टॉप करके और अपने सिस्टम को एक्टिवेट करना है, अपनी कॉपी वहाँ पे बनाना है।
होस्ट जो है पूरी तरह से सप्रेस होगा। यहाँ पे बाकी के जो दूसरे भी जितने भी सेल्स हैं वो वहाँ पे किसी काम के नहीं रह जाएँगे और आपके ये जो टी सेल बी जो सेल्स हैं ये भी वहाँ पे किसी तरह का कोई रोल प्ले नहीं कर पाएँगे। तो देखिए टी एच सेल्स जो है उनके ऊपर ये अटैक करेंगे और अगर उन पर अटैक हुआ है तो आप, आप ये मान के चलिए कि आपके टी लिम्फोसाइट जो है वो अब प्रोड्यूस नहीं होंगे, उनका नंबर यहाँ पे कम होने लगेगा और नंबर ही अगर कम हो गया तो आपका इम्यून सिस्टम तो गया। तो H I V virus replication cycle, एक साइकिल यहाँ पे देखते हैं कि किस तरह से इन्होंने अपनी बॉडी, अपनी, अपने नंबर को आपकी बॉडी में यहाँ पे बढ़ाया। तो देखिए रेट्रोवायरस जो है वो यहाँ पे बॉडी के अंदर आपके एंटर करता है, एक नॉर्मल इन्फेक्शन यहाँ पे होता है, प्रोटीन कोट बाहर ही रह जाता है, only genetic material will enter inside your body, है ना। आपके सेल के अंदर, एनिमल सेल के अंदर वो यहाँ पे आया है प्लाज्मा मेम्ब्रेन से। देखिए प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्रॉस करके उसका जेनेटिक मटेरियल अंदर आ चुका है और जब वो अंदर आया है तो उन्होंने रिवर्स ट्रांसक्रिप्ट, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन जो है वो यहाँ पे किया और होस्ट का जो डीएनए था उसको वहाँ पे उन्होंने रोक दिया है और अपनी न्यू कॉपीज़ जो है वो यहाँ पे बनाना शुरू करी। जब ये कॉपीज़ बन के तैयार हो जाती है तो ये सेल का लाइसिस करते हुए दूसरे सेल्स को अफेक्ट करते हैं और इसी तरह से पूरी बॉडी पे अपना कब्जा जमा लेते हैं, है ना। तो ये, ये आपके इस एच आई वी वायरस का रेप्लिकेशन साइकिल है बच्चों, that how it will be able to affect you, और आपको कैसे बचना है इस AIDS से, आपको ये भी बहुत अच्छे से समझ में आ गया है, है ना। कहाँ से शुरू हुई थी डिसीज़? यूके से। कहाँ पहुँची? पूरे दुनिया में, है ना। तो इसके लिए पूरी दुनिया वालों ने क्या किया, डब्ल्यू एच ओ ने नेको की स्थापना की और उसने लोगों को अवेयर किया। और आज भी आप देखेंगे बहुत सारी जगह पर, आ, रेलवे स्टेशंस पे, एयरपोर्ट्स पे, बस स्टेशंस पे, now there will be a machine over there, it will be, it will remain over there. और यहाँ तक कि आपके बहुत सारे जितने भी मेडिकल स्टोर्स हैं, on that also these kind of protective और contraception will be available over there, जिससे लोगों को अगर अवेलेबिलिटी चीज़ों की होगी तो वो इन डिसीज़ से बच सकेंगे। अवेयरनेस प्रोग्राम लगातार अभी भी इसके लिए चलाए जा रहे हैं।